जो pawan singh आज पाँच करोड़ का गाना बना रहे हैं, साढ़े पाँच करोड़ की गाड़ी में चल रहे हैं। एक समय ऐसा था कि pawan singh के पास मात्र तिरसठ रुपए बचे थे, घर का ई एम आई देने के लिए पैसा नहीं था। और ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, ये दो हज़ार अठारह और दो हज़ार उन्नीस की बात है, जब Akshara Singh उनके लाइफ में थी, जब Akshara Singh उनके साथ रह रही थी, तब pawan singh के अकाउंट में मात्र तिरसठ रुपये बचे थे। और ये सब कुछ pawan singh ने खुद अपनी मुंह से बताया है, अपने मुंह से बताया है कि कितने रुपए उनके अकाउंट में बच गए थे, घर का ई एम आई देने के लिए पैसा नहीं था। और ये सारी बातें जो हैं वो बीना मालवी से pawan singh ने बताया है। बीना मालवी मुंबई गई थी pawan singh से मुलाकात करने। pawan singh ने पूरी रात अपनी आप बीती सुनाई है। उन्होंने बताया है कि किस तरीके से Akshara Singh को उन्होंने नहीं बल्कि Akshara Singh ने pawan singh को प्रताड़ित किया। उन्होंने ये भी बताया कि किस कदर Akshara Singh उनके जीवन में थी तो उनके अकाउंट में मात्र तिरसठ रुपए था। Akshara Singh के पिता भी pawan singh के पैसे पर राज करते थे। आज सब लोग जो है वो pawan singh को भला बुरा बोल रहा है, लेकिन pawan singh ने सारे पोल खोल दिए। हम लगातार ये बातें बता रहे थे। pawan singh अपने पर्सनल लाइफ में इतने बदनाम हो चुके हैं कि ऐरा गैरा कोई भी pawan singh को कुछ भी बोलकर चला जाता है, लेकिन pawan singh को सब लोग दोषी करार देते हैं। आज जिस pawan singh को आप नशेड़ी बोल रहे हैं, ये टैग अगर किसी ने दिया है तो वो Akshara Singh ने दिया है। Akshara Singh ने ही बताया कि pawan singh नशे में रहते हैं और आज pawan singh को बदनाम कर दिया गया है। लेकिन pawan singh ने कहा कि हम जहिया मुंह खोलेम ना, हम जहिया पोल खोलेम ना, तो सब लोग मुंह ताकत रह जाइए। और अब pawan singh पोल खोल रहे हैं कि Akshara Singh उनके ए टी एम कार्ड और क्रेडिट कार्ड पर ऐश कर रही थी। मुंबई में रहना हो, मुंबई से फ्लाइट पकड़ के पटना आना हो, सारी टिकट की व्यवस्था हो, घर का रूम रेंट हो, भाई के पढ़ाई का खर्चा हो, पटना में आने का खर्चा हो, सब pawan singh करते थे। Akshara Singh के पास एक रुपए नहीं रहते थे। और आज Akshara Singh वही बता रही हैं कि pawan singh उनको प्रताड़ित करते रहते हैं। और ये सब कुछ हम नहीं बल्कि बीना मालवी ने बताया। बीना मालवी ने बताया कि खेसारी को, रितेश पांडे तक को Akshara Singh जो है वो बैंकक्रप्ट कर चुकी हैं, सबको लूट चुकी हैं। इनका बस यही धंधा है कि लड़कों से सटो और उनका पैसा हड़प लो। और अब Akshara Singh जो है वो कहती हैं कि भाई भैया हमको pawan singh ने सताया है, हमको ये किया है, लेकिन असल में pawan singh ने खुलासा किया है कि अक्षरा को मैंने नहीं बल्कि मुझे अक्षरा ने सताया है, मेरा सारा पैसा Akshara Singh ने ले लिया। और ये सारा बात जो है, सारी पोल जो है वो Akshara Singh ने बीना मालवी के सामने खोल दिया है। बीना मालवी से बताया कि किस तरीके से उनके अकाउंट में एक समय में तिरसठ रुपए थे, वो तिरसठ रुपए ऐसे हो गए थे कि उनके पास इतने तक पैसे नहीं थे कि वो घर का ई एम आई दे, घर के ई एम आई के लिए पैसे नहीं थे। तब उन्होंने दोस्तों से मदद ली और आज उन दोस्तों के साथ घूमते हैं तो अक्षरा को लगता है कि मेरे दुश्मनों के साथ घूम रहे हैं। आ, असल में Pawan Singh की कोई दुश्मन है तो वो Akshara Singh है, और ये इस कदर कि उनको लूट कर चली गई। और अब देखिए आगे क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे the India top.